जैमातादी दोस्तों, नवरात्री तीन अक्टूबर से प्रारंबो होने वाली है लाल किताब एस्टो सेंटर की पूरी टीम की तरफ से आपको अभी से हारदिक शुब कामना है नवरात्री की मैं विकास मलोत्रा लाल किताब एस्टो सेंटर चैनल पर आज एक वीडियो लेकर आया हूँ जो नवरात्री में बुद्ध के लिए बहुत एफेक्टिव सावित होता है नवरात्री मैंने पहले भी आपसे अपने कुछ वीडियो में बात करी है कि एक ऐसा अफसर है जहां मादुर्गा की आप कृपा प्राप्त कर सकते हैं और मादुर्गा जो है वो बुद्ध की आराध्या देवी हैं बुद्ध के दायरे के में सभी ग्रह घूमते हैं तो बुद्ध को अच्छा कर लीजे, तो पहला जो वीडियो आज मैं लेकर आएँ, बहुत सारी वीडियो लाँगा, पूरे नवरात्री के दोरान, आप वीडियो देखें, जो जो उपाये आपके मतलब का है, वो तो आपने करना ही करना है, जो आज का वीडियो है, यह बहु कराया हूँ, कोई बहुत जादा मारा मारी की जरूरत नहीं है, आप मादुरगा की आरादना करें, इन नौ दिनों में ही आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी, तो अन तक हमारे साथ बने रहे हैं, और आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि हम रेगुलर बेसिस पे आपक लिए वीडियो ला रहे हैं, तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो फिर नोटिफिकेशन नहीं आएगी, फिर आपका कोई वीडियो मिस हो जाता है, बहुत सारे लोग कहते हैं, गुरु जी ये वीडियो देर से आया, अरे बहीं जब हम तो नवरात्री शेयर करूंगा, वो मंत्र का जाप आपके लिए राम बान सावित होगा, बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर उपायों के पैसे नहीं होते, हम उपाये नहीं कर पाते, हम बड़े ज़्यादा बीजी रहते हैं, तो मंत्र का अगर आप समय निकाल लेंगे, तो मंत्रों से भी आप से रेगुलर्ली शेयर करता रहूंगा, तो अन तक हमारे साथ बने रहें, बात करते हैं, नवरात्री में बुद्ध का उपाय किस तरह से करना है, अब सबसे पहले जो बात शुरू कर रहा हूं, कि तीन ऐसी चीजे बता रहा हूं, जो नवरात्री में हर व्यक्ति कर सक सकता है, कोई पत्री देखने की आपकी जरूरत नहीं, आप कहते हैं, सर मेरे पास तो पत्री नहीं है, कोई बात नहीं, तब भी आप ये उपाय कर सकते हैं, इन उपायों का कोई नुकसान नहीं है, ये तीन उपाये, आप पूरी नवरात्री के दौरान, और मैं आपको अर ले लीजे, एक कपूर का छोटा टुकडा ले लीजे, जैसे आप दिया जलाते हैं, सब कुछ करते हैं, वो सब करिए, इसके साथ यीन चीजों से, मतलब दो लॉंग के साथ कपूर रखके उसको जला लीजे, और माता की आरती करिए, एक मंत्र है, ओम एंग रीम क्लीम चामु कोशिश करिए, यह 24 घंटे आपके मन में गूंजता रहे, आप यह देखेगा, इस मंत्र में इतनी, इसको नवान मंत्र खा जाता है, इसकी इतनी उरजाए, मैंने इस पे भी एक वीडियो अल्रेडी शेर किया हुआ है, कि नवान मंत्र की क्या इंपोर्टेंस है, और हर जो भी समय, सुबा, शाम, दुपैर, जब आपको टाइम मिले, ओम, एंग, रीम, क्लीम, चाहुंडाई, विच्छे, यह कहते हुए, यह आरती करें, तो यह वाला उपाय तो सभी को पहला काम करना है, दूसरा मैंने आपको यह कह दिया है, साथ-साथ इसके मंत्र जपना है, य आपको जब मौका मिले, इसको सुनना शुरू करिए, पांच-छे मिनट का मंत्र है, मुश्किल से, आप इसको दिन में एक बार जरूर सुनिए, सिद्ध कुंजी का स्तोत्र के लिए भगवान शिव मा पारवती को कहते हैं, जो व्यक्ति दुर्गा चालिसा नहीं पढ़ प तो सिद्ध कुंजी का स्तोत्र कहा जाता है, भगवान शिव कहते हैं मा पारवती को कि ये सिद्ध कुंजी का स्तोत्र चाबी है, जो आपके किस्मत के दरवाजे खूल सकती है, तो अब नवरात्री में जब जाप करेंगे, तो नवरात्री के दिन इसलिए शुब माने जात करते हैं, कोई भी मंतर का जाब कर रहे हैं, कोई मंतर सुन रहे हैं, तो वो उर्जा जो है आपके चारों तरफ फैल जाती है और वो उर्जा, positive उर्जा आपके जीवन में भी सकारात्मक परिवर्तन लाती है, तो ये दूसरा ये हो गया, सिद्ध कुंजी का स्तोतर, ये भी हर कोई कर सकता है और तीसरी चीज, हर व्यक्ति के जीवन में ग्रह कलेश बहुत जाद है आप कहते हैं, घर में सर बिमारियां बहुत जाद है सर कोई न कोई टेंशन लगी रहती है, रिष्टेदारों से कन्फलेक्ट ये, एटसेटर, ये सब चीजे चलती रहती है तो इसके लिए पूरी नवरात्री में एक छोटा सा उपाय, जो फिटकरी का प्रयोगा फिटकरी क्या है, मैं पहले अपने वीडियो में बात कर चुका हूँ, जल्दी से बता देता हूँ, फिटकरी जो है, वो बुद्ध से सम्मंदित मानी जाती है तो आपने क्या करना है, इक सटील का कोई भी लोटा ले लीजे, उसके अंदर जल डालिए, उसमें थोड़ी सी फिटकरी डाल दीजे, फिटकरी जो भी प्रयोग करने है, देसी फिटकरी करनी है, कैمिकल वाली नहीं लेनी, नहीं तो फायदा नहीं होगा देसी फिटकरी डाल कर उसको अच्छे से मिला लीज़े उसके अंदर मिल जाएगी चाहो तो कूट लो थोड़ा सा अच्छे से मिला के फिर इस जल का छिड़काव अपने घर में पूरा करिए और सबसे ज़्यादा जो आप ध्यान दीजे वो ध्यान दीजे मुख्य दरवाजे पर मुख्य दरवाजे पर जाकर इस पानी को आप छिड़काव करिए आप देखेंगे जो नेगेटिविटी आपके घर में फैली हुई थी कोई नजर लगी हुई थी उससे आपको मुक्ती मिलने शुरू होगी तो ये तीन उपाए तो हर व्यक्ती को करने हैं ये हो गई तीन उपाए की बात अब चौथा जो उपाए मान लीजे आप कहते हैं कि सर मेरे काम निनानवे पे जाकर रूख जाते हैं सर मनो काम ना बड़ी देर से कोई मन में लिये जा रहा हूँ किसी ने ये कह दिया कि आप तुमारे ग्रह खराब हैं कोई पित्र रिन है दोश है एटसेटरा कुछ उपाए तो आपने पित्र पक्ष में करे होंगे उसका भी लाव आपको मिलना शुरू हो गया होगा जिन लोगों ने किये उपाए उन्होंने उनका फीड़ बैक भी आना शुरू हो गया कि अभी से ही पॉजिटिविटी और लाब दिखने लगा आप क्या करिए एक छोटा सा उपाए और करिए इसमें करना क्या है एक पान का पत्ता लीजिए उसके अंदर आपने क्या करना है देसी फिटकरी का एक टुकडा लीजिए उसमें थोड़ा सा सिंदूर लगा लीजिए इसको रैप कर लीजिए रैप करने के बाद किसी भी पीपल व्रिक्ष के नीचे बुद्वार वाले दिन आप ये दबा दीजिए नवरात्री के दोरान कर लें तो बहुत अच्छा है नवरात्री में जो भी बुद्वार आएगा अगर आपके लिए संबव उस दिन कर लो मान लो आप कहते हैं तो नहीं हो सकता तो नवरात्री के बाद भी आप ये उपाई कर सकते हैं तीन बुद्वार लगातार उपाई करना है अगर एक बुद्वार नवरात्री का आपको मिल जाए तो बहुत अच्छा है कोशिश यही करी है कि जितनी जल्दी से जल्दी आपके साथ वीडियो शेयर कर दूँ ताकि आप जो उपाई बनते हैं आपके वो कर लो दिमाग से सम्मन देता है बुद्ध जो है हमारी वानी से सम्मन देता है बुद्ध जो है कम्मिनिकेशन है बुद्ध व्यापार का कारक है तो जिन लोगों का भी व्यापार अच्छा नहीं चल रहा बहुत ज़्यादा समस्याएं आ रही है सर मैं नया बिजनस शुरू करने की सोच रहा हूँ वगर वो नया बिजनस चल ही नहीं रहा या बन ही नहीं रहा उस चीज का या थोड़ा बहुत चलता है फिर रुख जाता है कोई न कोई दिक्कत आ रही है तो उसके लिए एक उपाए बहुत असान उपाए है, इसमें क्या करना है, पाँच आप देसी फिट करी के टुकडे ले लिजे, जैसे मैंने अभी पहले बात करी तब एक ले रहे थे, अब ये पाँच टुकडे ले लिजे, साइस की कोई प्रेस्क्रिप्शन नहीं है, बस देसी फिट करी होनी चाहिए, पाँच टुकडे आपने देसी फिट करी ले लिया, छे नीले फूल ले लिजे, नीले किसी भी तरह के, चाहिए स्काई ब्ल्यू हो, नेवी ब्ल्यू हो, नीले फूल होने चाहिए, छे नीले फूल ले लिजे, एक कपड़े की बेल्ट ले लिजे, कपड़े की बेल्ट ले आप कुछ न कुछ वस्तू कोई मिठाई ले जाएं वहां जाकर जो मैंने मंत्र बूला था ओम एंग रीम क्लीम चामुंडाई विच्छे ओम एंग रीम क्लीम चामुंडाई विच्छे इसका 108 बार जाब करें और फिर ये जितनी वस्तू हैं आप ले गए थे ना दोस्तों ये सारी की सारी उठा लीजे अब ये जो पांच फिटकरी के आपके पीसिस थे इसको किसी हरे कपड़े में डालकर अपने गल्ले में या धन रखने के स्थान पे रख लीजे छे नीले फूल थे उनको जल प्रव कर दीजे और जो कपड़े की बेल्ट थी वो आप किसी भी कन्या को दे दीजे 9 वर से कम उम्र की कन्या को तो पहले जब साइज लेके जाओगे पहले ही ध्यान रख लेना कि हमने आगे 9 वर से कम उम्र की कन्या को देनी है तो ये आप दे दीजे अब किस दिन देना है जिस दिन आप करें उससे अगले दिन दे दीजे एक आदा दिन छोड़ कर दे दीजे उससे कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है बस आप कोशिश ये करिएगा जिस समय पर आप ये उपाये करें उस समय पर वो मंत्र जो मैंने बुला है ओम एंग्रीम क्लीम चामुंडाय वि वीडियोज मिल जाएंगे आप उसमें भी देख सकते हैं आपकी समस्या के हिसाब से है तो आप उनमें से कुछ उपाय अगर आपके बनते हैं तो वो उपाय कर लीजे प्लस मैं कोशिश करूँगा इन दिनों में आपके लिए कुछ न कुछ नए उपाय हर ग्रह के लिए ल मतलब इसको ऐसे पकड़ लीजे कि ये मंतर तो इस तरह से हो गया कि आपको दिन राज सोते जगते अपने आप ही आपके गूंजने लगे ओम एंग रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे आप देखेगा आपके सारे काम जरूर बनेंगे मातारानी की कृपा होगी बहुत झाल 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 झाल